आईपेल 2020 का तेरवा मुकाबला शेक जायाद स्टेडियम में मुंबाई इंडियन्स और किंग्स 11 पंजाब के बीच खेला गया जिसमें मुंबाई इंडियन्स ने किंग्स 11 पंजाब को 48 रनों से हरा दिया टॉस हार कल पहले बल्लेबाजी करने उत्री मुंबाई इंजिन्स ने 20 ओवरों में 191 रन बनाए मुंबाई की तरह से रोहिश्षर्मा ने 45 गेंदो पर शांदार 70 रन बनाए वहीं केरोन पराड ने 20 गेंदो पर धुवाधार 47 जपकी हादिश पांजय ने मातर 11 गेंदों पर 30 रनों की जबरदर्फ पारी खेली पिशली मैच में इन 99 रनों की शांदार पारी खेलने वाले इशान किशन ने 28 रन बनाए 192 रनों की लक्ष का पिछा करने उत्री पंजाब की टीम शुरू सहील ले में नहीं दिख रही थी लोकेश राहूल और मैंक अगरवाल ने टीम को एक गंभीश हुआ तो दी लेकिन बात के बल्ले बाजों के निराश जनक प्रदर्शन के कारण पंजाब की टीम 20 ओवरों में आज विकेट के नुकसान पर 143 रन ही बना सकी पंजाब की दरफ से सरवादी 44 रन निकोल स्कूरंड ने बनाए मुंबाई के सबी गेंदबाजों ने बहतरीन गेंदबाजी की सबसे जादा प्रभावी जस्प्रीत बुम्रा ने किया बुम्रा ने चार ओवरों में 18 रन देकर दो विकेट चटकाए मुंबाई की तरफ से 20 गेंदो में 47 बनाने वाली किरोंड कुरार को प्लेयर आफ दे मैच घोशित किया गया आईपेल का चौजवा मुकाबला आज चेन नहीं सूपर किंग्स और सुनराइजर्स हैदराबाद से बीच खेला जाएगा आईपेल से जोड़ी तमाम खबरों के बने रहें नेशन लाइफ आईपी टीवी के साथ वित कृतिका दुपाइटी